सब्सक्राइब कीजिए हमारे यूट्यूब चैनल को और साथी बेल आइकन प्रेस करके औल पर सेट कर दीजिए हमारे लेटेस्ट वीडियो सबसे पहले देखने के लिए नमस्कार दोस्तो इस वीडियो में आपको बताने वाला हूँ कि गाइस गर आपके पास भी जियो का सिम काड है और गाइस उस जियो सिम काड से आप कही पर भी कॉल लगाते हैं तो कॉल नहीं लग रहा है जब भी आप कॉल लगाते तो कॉल एंडेट ऐसा लिखा हुआ आपक के सिम काड से कॉल नहीं लग रहा है तो इस प्राप्लम को हम कैसे फिक्स करेंगे तो गयाईस गर आप भी जाना चादो कि जियो सिम काड में यहाँ पर कॉल नहीं लग रहा है तो इस वीडियो को देखते रहें ہے तो guys सबसे पहले क्या करना होगा, यहाँ पर Jio SIM card से call नहीं लेग रही नहीं लेगरिये तो यहाँ पर 3-4 steps फोलो करके आप इस problem को fix कर पाएंगे तो guys यहाँ पर आपको क्या करना होगा कैसे यहाँ पर आप जो है Jio Sim की Call Problem को Fix करेंगे तो सबसे पहले तो guys आपको क्या करना होगा आपको जो अपने phone में अपने SIM card का जो Jio का SIM card है उसका जो data balance है वो सबसे पहले आपको चेक कर लेना जो आपना recharge plan है वो सबसे पहले चेक कर लेना कि recharge plan आपका expire तो यह नहीं हुआ मतलब recharge plan खतम तो नहीं हुआ यह आपको देख लेना ठीके ना उसके बाद काईस क्या करना होगा आपका जो अगर recharge plan है अगर फिर भी call नहीं लग रहा तो आपको क्या करना होगा आपको अपने phone में यहां से जो notification बार open करना है उसके बाद यहां पर चेक कर लेना है कि आपको जो network properly आ रहा है कि नहीं आ रहा है यह सबसे पहले आपको चेक कर लेना है ठीक है ना यहां पर आपको सबसे पहले अपना network चेक कर लेना है network check करने के बाद यहां पर क्या करना होगा network पर प्रॉपरली आ रहा है फिर भी call नहीं लग रहा है तो आपको क्या करना होगा एक बार flight mode को on करना है और उसके बाद flight mode को एक बार फिर से off कर लेना है flight mode on करके off करेंगे तो यहां पर आपकी जो speed रही की वो boost हो जाएगा उसके बाद यहां पर अगर call नहीं लग रहा होगा तो लगना है अगर उतना करने की बाद भी अगर आपका bell क्या करना होगा उसके बाद एक बार इक बार अपने phone को switch up करके ऑन कर लेना है ठीक है know guys कई बार क्या होता है कि जब भी हम अपने phone को switch off करके on करते हैं तो phone लगना start हो जाता है कई बार ऐसा भी problem आ जाता है हमारे सामने तो कई बार अगर ऐसी problem आपके सामने आ रही है तो एक बार switch off करके on भी करके आपको देख लेना है अगर उतना करने के बाद भी अगर आपका call नहीं लग रहा है तो गैस क्या करना होगा आपको जाना होगा अपने phone की setting के अंदर phone की setting में आने के बाद यहाँ पर आपको देखना होगा SIM card and mobile network वाला option तो गैस कही पर क्या होगा SIM management लिखा होगा SIM cards and mobile data का option लिखा हुआ तो हम इसके उपर क्लिक करेंगे और गैस इसके उपर क्लिक करने के बाद यहाँ पर एक ADL का SIM में एक Geo का SIM card है तो हमारा जो है Geo SIM card से call नहीं लग रहा है तो हम क्या करेंगे यहाँ पर हम Geo SIM card के उपर क्लिक करेंगे और गैस Jio Sim Card के उपर click करने के बाद यहाँ पर मैं आपको बता जिता हूँ कि क्या setting यहाँ पर आपको करनी है तो सबसे पहले तो यहाँ पर आपको देख लेना है कि आपका जो Sim Card है वो turn on होना चीए मतलब यहाँ पर on होना चीए disable नहीं होना चीए, enable होना चीए उसके बाद यहाँ पर नीचे के side में जो access point वाला जो देख तो option है access point name इसके उपर click करना है और यहाँ पर देख लेना है कि आपका जो GeoNet का access point है वो यहाँ पर है की नहीं है वो आपको check कर लेना है अगर यहाँ पर नहीं है GeoNet का तो यहाँ से reset पर click करके आपको reset कर लेना APNs को यहाँ पर reset कर लेना है उसके बाद यहाँ पर reset करने के बाद यहाँ से back आना है बैक आने के बाद यहाँ पर आपका जो network है वो भी check कर लेना है एक बार आपको जो prepared network के उपर click करना है और उसके बाद यहाँ पर आपको हमेशा करके रखना है उसके बाद यहां से बैक आएंगे बैक आने के बाद यहां पर सबसे नीचे वाला दीक्ष्ट यह वाले प्रॉब्लम लगबख सबी phone के अंदर होती है तो यहां पर leyipse यूज वाली वालteली तो यह वाला जो ने हमेशा हर phone के अंदर on होना चाहिए अगर Jio का sim card use करते है तो ये वाला option हमेशा on होना चाहिए यहाँ पर देख तो ये वाला option है इसके उपर हम click करते है अन करते है तो click करके इसे हमेशा आपको जो है on कर दिना ठीक है न तो यहाँ पर मैंने इसे on कर दिया है आपके phone अगर ये off है वाल्टी वाला option off है कही पर भी आपको डून लेना network setting के अंदर वाल्टी वाला option off रहेगा तो आपका call नहीं लगेगा आपको call ended का error आएगा सामने और guys आपका जो call रहेगा वो नहीं लगेगा तो फिलाल मैंने इसे यहाँ पर हम कोई भी एक number type करेंगे number type करने के बाद एक तो यहाँ पर हमार मेरा already number यहाँ पर जो call log में है तो यहाँ से मैं call लगा के आपको बदा देता हूँ किसी भी number के उपर हम click करेंगे और उसके बाद यहाँ पर हम call को लगाएंगे उसके बाद मेरी voice जो यहाँ पर शायद बंद हो जाएगी तो गैस आपने देखा होगा कि मेरा जो call मैंने लगाया था वो call successful यहाँ पर लग रहा है और पहले जो यहाँ पर मेरे को call ended की problem आ रही थी जब भी volte वाला option off था तो call ended ऐसा लिखा हुआ मेरे सामने आ रहा था और call जो यह नहीं लग रहा था तो गैस अगर आपके सामने वे यही problem आ रही है call ended वाले geo sim से call जो नहीं लग रही है तो इस तरह से इस problem को आप जो यह fix कर सकते हो तो guys उमिद करता हो आपको पता चल गया होगा कि geo sim card से call नहीं लग रहा तो इस problem को हम कैसे fix करेंगे तो guys गर आपको यह video पसंद आए तो video को like करना, share करना और गर अभी तो का आपने हमारे चैनल को subscribe नहीं किया तो please हमारे चैनल को subscribe कर लिजे